अपराधियों ने राजीव कुमार शह नामक एक युवक की देवराध गूली मार कर हत्या कर दी घटना के कारणों का पता फिलाल अभी नहीं चल पाया है अश्रंका यही जताई जा रही है कि लूट पार्ट के क्रम में ही अपराधियों ने इस घटना को अंजाम दिया है घटना की सूचना के बाद मौके पर पहुँचे पुलिस ने शव को कबजे में लेकर पोस्माटम के लिए मेडिकल कॉलेज भेज दिया है वही समस्तिपूर के ताजपूर में प्रखंड प्रश्यासन के खिलाफ पंचायत समिती सदस्य के दिवसी भूख हरताल पर बैठ गई आपको बता दें कि 13 पंचायत समिती के सदस्यों ने प्रखंड विकास पदाधिकारी पर उनके अधिकार का हनन करने का आरोप लगाया वही भागपा माले के प्रखंड सचीव सुरेंद्र प्रसाद सिंग ने भूख हरताल का समर्थन करते हुए कहा कि विक्षेत्र में विकास चाते हैं और विकास के लिए किसी भी संगठन या संस्था आंदोलन करेगी तो भागपा माले उसका समर्थन करेगी पंचम हम लोगों का योजना है डिपलेप्मेंट के लिए पैसा आता है हम लोगों का यो लगभाग 32 लाग के आस पास हम लोगों की रासी आई हुई अरुजअ को पारित कर लिया गया पारित करने के बाद बारमुख सहब ने वी information दिया वीडियो को दुर्भाश पे वहें पत्ना में भोजपूरी फिल्म अभीनेतरी अक्षरा सेंग और भोजपूरी अभीनेता राकेश मिशिरा ने अपनी upcoming film बाजी के announcement को लेकर press conference किया इस दौरान कलाकारों ने मीडिया से बाचीत करते हुए अपने फिल्म के बारे में कई बाते भी बताई साथी मौके पर फिल्म के निर्माता और प्रोड्यूसर भी मौजूद रहे फिलाल बलोटिन में बस इतना ही हमी दीजी अजाज़त बने रहे इनेशन नियूस के साथ धन्यवाद गुमलाजिले के घागरा थानक श्वेत्र के गमहरिया में नबालिक लड़की के गर्भवती होने का मामला सामने आया है नबालिक जन्म से ही मुक बाधिर है जब परिवार को नबालिके गर्भवती होने का शक हुआ तब उन्होंने इसकी शिकायत गाउं के मुक्या को की मुक बाधिर होने के कारण लड़की कुछ भी बताने में असमर्थ है जिससे आरूपी को पकड़ पाना काफी मुश्किल भी हो रहा है हलाकि खोजबीन जारी है पेट बड़ा दिखा तो हम इसको रोके अर इसका उमर हमको लगता है 16-17 के भी होगी हमको लगा कि भाई इसके पीछे तो क्या राज है जो इसे हुआ देश में बढ़ती महंगाई को लेकर राची के कॉंग्रेस भवन में प्रेस कॉंफरेंस का यजिन किया गया इस दोरान राश्ट्रिय प्रवक्ता गौरव वल्लब ने केंद्र सरकार को जम कर सुनाया और इसे जनता विरोधी सरकार बताया साथी उन्होंने तंज कस्ते हुए कहा कि नरेंद्र मोधी सरकार ने जीडीपी का नाम बदल डाला है यह सरकार जब जीडीपी बढ़ने की बात कहती है तो उसका मतलब गैस, डीजल और पेट्रोल की कीमतों में वृद्धी से है मौके पर कॉंग्रेस के कईनेता भी मौझूद रहे इम्पोर्टन सवाल है और आपको इसक्ष्ट इसके बाहने में जानना और इसके साथ की हो, जो कुणई है च्झाथ कई पेट्रोल की जो कीमत होती है इसमें एक तो बेस प्राइस होती, एक एक क्साइज तुटी होती है केंदर सरकार की देखिए बड़ा important सवाल है और आपको इस पच्ट मिस्टे बाहने में जाना है प्रश्स के साथ ईओ बड़ा है इसे आप आते हैं पैड्रूल्स की जो कीमत होती है दीजन की जो कीमत होती है उसमें तो बेस प्राइस होती है एक exercise duty होती है केंदर सरकार की देखिए बड़ा important सवाल है और आपको इसके बाहने में जानना है इसके साथियों के लातिहार के चंदवा थनक शृत्र के अंदरगत दो अलग-अलग जगों पर कुवे में डूबने से एक नाबालिक समेत दो की मौत हो गई पहली घटना चकला पंचायत के नगर की है जहां कुवा में डूबने से चुन्नू उराओ की मौत हो गई वहीं घटना में संबंद में बताया जा रहा है कि मौके पर ववाहिक कारेक्रम में विक्वया हुआ था जहां वो शौच के लिए बाहर गया था इसी कड़ी में अंधे महिला थाना प्रभारी मीरा सिंग को 15,000 रुपए घूस लेते रंगे हाथों पकड़ा है जिसके बाद उन्हें गिरफतार कर सीधे राची ले जाया गया दरसल गितांजुली तीडू नाम की एक महिला नेक व्यक्ति पर यौन शोशन का आरोप लगाया था लेकिन महिला था रहा है कि पूरे प्रकरण में पहले भी रुपए लिये जा चुके हैं। पर जासे वांपे देखा तो तो इनके पीम था वांपे हैं। गुम्ला जिले के कामडारत हना अंतरगत पकरा पंचवायत के पहाड गाउं आम टोली में बीते दिन को पांच लोगों की धारदार हतियार से निर्मम हत्या कर दी गई थी इस मामले में पुलिस को एहम सुराग मिले हैं मौके पर पहुँचे डॉग स्क्वाड टीम ने गाउं में घूम घूम कर जाच की जिस दोरान गाउं के ही फिलिप तोपमो के घर से एक टांगी और लकडी काटने का ओजार बरामत किया गया जिसे टीम ने जब्त कर लिया है प हत्या में हतियार का प्रयोग किया गया होगा इस संबंद में स्पी हरदीप पी जनारदन ने कहा कि बरामत हतियार को फॉरंसिक जाच के लिए भेज़ दिया गया है